नमस्कार स्वागत है आपका न्यूस प्लस पे मैं हूँ आरशी बढ़ते हैं अभी की ताजा खबरों की ओर समाजवादी पार्टी आजसाइकल यात्रा निकाल कर चुनावी बिगुल बजा रही है और उनका नारा है यूपी के है ये जनादेश आ रहे हैं अखिलेश आजसाइकल यात्रा निकालने से पहले समाजवादी पार्टी के राश्ट्री अध्यक्ष अखिलेश यादव ने एक प्रेस कॉन्फरेंस रखी और प्रेस कॉन्फरेंस की शुरुवात में सबसे पहले उलम्पिक में जीतने वाले खिलाडियों को बधाई दी आज का दिन समाजवादी पार्टी पूरी सडकों पर है साइकल के साथ चल रही है पूरे प्रेस में जगे जगे समाजवादी पार्टी का पूरा नेतत्व कार्करता संग्ठन के लोग जगे जगे साइकल चला रहे हैं आज हम अपने नेता पार्टी के संस्ताफ़क जनिश्व मिजज़ी को याद करते हैं उन्होंने समाजवादी आंदूलन को हमेशा आगे बढ़ने का काम किया जीवन भर समाजवादी सिद्धानतों के साथ खड़े रहे जब कभी समाजवादी पार्टी पर संकट आया वो सामने खड़े हो गए उन संकटों का मुकाबला किया आज हम समाजवादी उनी के रास्ते पर चल करके प्रदेश को एक नई दिशा प्रदेश को नई उम्मीद लेकर के उत्त प्रदेश को खुशाल बना करके जनता को रहाद देना चाते है साथी साथ आज हम उन लोगों को भी याद करते हैं जो कोरोना वाइरस की वज़े से न जाने कितने नोगी जान चली गई ऐसा मिस मैनेजमेंट ऐसी सरकार की नकामी और पूरा का पूरा सरकार का जितना भी एड्मिस्रेशन था उसने जनता को धोगा देने का काम किया बड़ी संख्या में लोगों की जान चली गई जिन परिवारों के सदस जिन परिवारों ने खोए हैं उनकी दुख की कल्पना नहीं की जा सकती वो परिवार आज भी बिखरे हुए हैं आज भी उन परिवारों के बीच में दुख है और इस सरकार ने उनकी जरुवत पढ़ने पर कोई मदद ने की जहां दबाई का इंतजाम हो जाता बिस्तर का इंतजाम हो जाता हॉस्पिटल्स में बैड का इंतजाम हो जाता ये सरकार नाकाम रही और आक्सिजन जिससे जान बच जाती आक्सिजन उपलब्द नहीं करा पाए जिसकी वज़े से नजाने कितने लोगों की जान चली गई सरकार हर मुद्दे पर नाकाम है और जिस तरीके से जन्ता में नाराज़गी है आने वाले समय में हो सकता है जन्ता समाजवादियों को 400 सीटें भी जितवा दे अभी तक तो हम 350 बोलते थे लेकिन जिस तरह की नाराज़गी जन्ता के बीच में है हो सकता है 400 सीटें जीट जाए और आज तो इस्तिती ऐसी है कि भारती जन्ता पार्टी के पास प्रतियासी कम पढ़ेंगे प्रतियासी टिकेट नहीं मांगेंगे बड़े पेमाने पे बताये गया कि भारती जन्ता पार्टी किस-किस चीज में आगे हो नमबर वन है अगर सही माइने में हम और आप हिसाब किताब लगाएं और सही आकलों को देखें तो देश के करोडो कुपोसित बच्चों में सबसे ज़्यादा है कोपोसित बच्चे अगर कहीं हैं कोपोशन के सिकार कहीं बच्चे हैं तो उत्तपरदेश में उत्तपरदेश सबसे नमबर एक पर है गंगा में लास बहाने के में नमबर वन गंगा के किनारे दफन किये गए लाशों के उपर से कफन उतारने में नमबर वन उत्तर प्रदेश लाशों के रेत में दफन करने में नमबर वन उत्तर प्रदेश चिताओं के जलने में नमबर वन उत्तर प्रदेश करोना बीमारी के दौरान दवाईयों की काला बजारी करने में नमबर वन उत्तर प्रदेश सम्माने नाग्रकों को बिना इलाज के मारने में नमर वन उत्तर प्रदेश पंचाय चुनाव के दौरान अध्यापकों की बली देने के में नमर वन उत्तर प्रदेश सोले सो से अधिक अध्यापकों की मौत को सिर्फ तीन बताने में नमर वन उत्तर प्रदेश रोज़गार मांगने वाले विद्धारतियों पर लाठी चलवाने में नम्मर वन उत्तर प्रदेश सतर लाक नौकी देने का वादा करके अपने वादे से पढ़ जाने में भी नम्मर वन उत्तर प्रेश नौजमान पीडी का भविस बरबाद करने में नम्मर वन बेगुना लोगों को जेल में डालने में नम्मर वन मानिय नियाले की अभेलना करने में नम्मर वन महिला सुरक्षा में नम्मर वन विशेज जाती और धर्म के लोगों पर अत्यार करने में नम्मर वन उत्तर प्रदेश बड़े बड़े पोस्टर होडिंग लगा कर अपनी नाकामी को छिपाने में नम्मर वन कस्टोडियल डेथ जुडिसियल डेथ में नम्मर वन जूंड बोलने में नम्मर वन डीने के लेकर के मैंने सुना है जिस तरीके से हमारे मुख्यमंति जी को लैपटॉप चलाना नहीं आता है इसलिए लैपटॉप नहीं बाटा जिस तरीके से साड़े चार साल में आपने मुख्यमंती जी को ये कहते हुए नहीं सुना होगा कि 3 इंटू 660 सुपर क्रिटिकल थर्मर प्लांट उत्तपदेश में समाजवाजी सरकार ने लगाये थे आज भी पूरे नहीं हो पाए आज एक नई चीज उन्होंने जानी है किस बाइलोजिस्ट से मिले है किस डॉक्टर से मिले है मुझे नहीं पता है शायद वो डियने भी नहीं जानते होंगी अगरकार डियने क्या है और डियने का फुल फॉर्म भी नहीं जानते है मैं तो पत्गाज सातियों से कहूंगा कि आज वो जहां कहीं भी हो आप अपना कैमरा लगा दीजिए और उनसे पूछे डियने क्या है तो कोई बाद नी नगल से पास कर ले उसमें नम्मर बन उत्तर प्रदेश में विधान सभा चुनाव करीब आने के साथ ही सियासी दलो ने अपनी पूरी ताकत जोग दी है एक बार फिर समाजवादी पार्टी साइकल यात्रा के जरिये यूपी के सिंग हासन पर काबिज होने की तयारी कर रही है इसी कड़ी में समाजवादी पार्टी जनेश्वर मिश्रा की जियनती पर आज पूरे प्रदेश में साइकल यात्रा निकाल रही है देखें न्यूस प्लस की ये खास रिपोर्ट उत्रे प्रदेश में विधान सभा चुनाव करीब आने के साथ ही सियासी दलों ने अपनी पूरी ताकत जोग दी है एक बार फिर समाजवादी पार्टी साइकल यात्रा के जरिये यूपी के सिंग हासन पर काबिज होने की तयारी में जुटी हुई है इस कड़ी में समाजवादी पार्टी जनेश्वर मिश्रा की जियनती पर आज यानि गुरवार को पूरे प्रदेश में साइकल यात्रा निकाल रही है इस दोरान पार्टी भाजपसारकार की जन विरोधी नीतियों के बारे में भी लोगों को बताएगी साइकल यात्रा सुभा 11 बजे से शुरू हुई और शेत्र में 5-10 किलो मीटर तक चली अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी कार्याले से जनेश्वर मिश्रा पार्ट तक साइकल चलाएंगे जहां रास्ते में कई जगा उनके स्वागत किया गया वहीं जनेश्वर मिश्रा पार्ट पहुँचने के बाद अखिलेश यादव ने जनेश्वर मिश्रा की प्रतिमा पर माल्यार पन किया अयोध्या में भूमी पूजन की वर्षगाट पर मुख्यमंत्र योग्या अधितनाथ आज आयोध्या पहुचे और विदी विधान मंत्रो चारण के वीच उन्होंने पूजा अर्चना की साथ ही मंदिर निर्माड की प्रगती पर अधिकारियों से चर्चा की देखिए एए रिपोर्ट आयोध्या में भूमी पूजन की वर्षगाट पर मुख्यमंत्र योग्या अधितनाथ गुरुबार को अपने तैक आरिक्रम से 45 मिनट पहले आयोध्या पहुच गए मुखे मंदरी योगिया दितनाद सबसे पहले राम जन्म भूमी परिसर पहुँचे उन्होंने राम लला के मंदर निर्माण के लिए हुए भूमी पूजन के एक वर्ष पूरा होने के उपलक्षब में आयोजित धार में कनुष्ठान में भाग लिया और राम लला के दर्शन किये उन्होंने आर्ती में भाग लिया और पूजन किया मंदर के आचारे ने उन्हें प्षॉल उढ़ाई साथ ही उन्होंने पूरे प्रांगरंगा निरीक्षन किया और राम मंदर के मॉडल को देखते हुए मंदर निर्माण की प्रगती भी जानी अभी के लिए बस इतना ही पाल लगतार बने रही है निर्माण के साथ और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा निर्माण को दो कहां